जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, कल के वीडियो में आप लोगों को बताया था कि रशिया ने किस तरीके से एक एक करके टर्की का नौ ड्रोन को मार गिराया। और दोस्तों, अब टर्की जिस तरीके से अपना विस्तारवादी नीति के वजह से एक एक करके कदम उठा रहा है, उससे साफ साफ पता चल रहा है कि अब टर्की का भी पतन जल्द ही आने वाले समय में होगा। दोस्तों, टर्की एक तरफ जहाँ पे अजरबैजान में अपने हथियारों को देके अजरबैजान को अर्मेनिया के खिलाफ लड़ा रहा है, वहीं पे दूसरे तरफ साइप्रस के बहाने Greece के जगह को हथियाने के लिए आगे बढ़ रहा है। पर दोस्तों, अब टर्की को रशिया के द्वारा झटका दिए जाने के बाद America भी बड़ा झटका देने के लिए तैयार हो चुका है। हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि America द्वारा Greece को स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्ट देने का बात कहा गया था। दोस्तों, ये स्टेल्थ एयरक्राफ्ट America का सबसे घातक F-35 है, जिसे टर्की भी हासिल करना चाहता था, लेकिन एर्दोगान के गलत नीतियों की वजह से टर्की उसे हासिल नहीं कर पाया। और अब सुनने को आ रहा है कि F-35 के बाद अब America Turkey के खिलाफ Greece को और मजबूत करने के लिए दुनिया के सबसे stealthy submarine देने जा रहा है। दोस्तों, खाली हथियारों को America द्वारा Greece को नहीं दिया जा रहा है, बल्कि America अपने एडवांस तरीन हथियारों का तैनाती भी टर्की के खिलाफ Greece और नेटो के दूसरे देशों को प्रोटेक्ट करने के लिए एक एक करके कर रहा है, जिनमें अमेरिकी बॉम्बर, फाइटर और रिकॉनेसन एयरक्राफ्टों के अलावा America के नेवी के अटैक सबमरीन भी शामिल है। दोस्तों, अब सुनने को आ रहा है कि America द्वारा एक नेक्स्ट जनरेशन के सबमरीन का निर्माण किया जाएगा, जिसमें नेक्स्ट जनरेशन के हथियारों के अलावा एडवांस सोनार्स और डिटेक्शन इक्विपमेंट रहेगा। इस तरीके का हथियार Greece के लिए निर्माण किया जा सकता है और Greece को इस तरीके का हथियार का सप्लाई करके America उसे टर्की के खिलाफ एक मजबूत देश बनाएगा। दोस्तों, खाली Greece को टर्की के खिलाफ America द्वारा मदद नहीं किया जा रहा है, बल्कि फ्रांस और अन्य यूरोपीय देशों के तरफ से भी मदद किया जा रहा है। खास करके फ्रांस द्वारा हाल ही के दिनों में Greece को जल्द से जल्द राफेल एयरक्राफ्ट का डिलीवरी करने का बात कहा गया है और ये वही राफेल एयरक्राफ्ट है जो ऑलरेडी टर्की के फाइटर एयरक्राफ्ट और एयर डिफेंस सिस्टमों को चकमा देके टर्की के एयर बेसेस के ऊपर बॉम्बिंग भी कर चुका है। दोस्तों, टर्की द्वारा जिस तरीके से एक एक करके अपने मंसूबे को अंजाम देने के लिए चारों तरफ हाथ मार के लड़ाई का क्षेत्र बनाया जा रहा है, उससे आने वाले दिनों में टर्की का पतन ही दिख रहा है। बिना मतलब का टर्की द्वारा भारत के साथ भी दुश्मनी अपना लिया गया है और भारत के इंटरनल मामलों में दखल अंदाजी करके अर्दोगान ने ऑलरेडी अपने आप के लिए एक बड़ा चुनौती बना के रखा है। इवन टर्की जिस तरीके से मुसलमान देशों के अंदर अपना दबदबा फैलाने के लिए इलीगल हरकत कर रहा है, इससे बाकी के मुसलमान देश भी टर्की के ऊपर चिढ़ा हुआ है। और दोस्तों, खाली टर्की इससे अकेला बर्बाद नहीं होगा, बल्कि अपने साथ अपना एक पालतू जानवर पाकिस्तान को भी बर्बाद करेगा, क्योंकि ये एक ऐसा जानवर है जो आग बंद करके टर्की और China के हर एक मामले में सबसे पहले पूंछ उठा के हस्तक्षेप करने के लिए दौड़ता है। तो दोस्तों, खाली अब इंतजार ये है कि टर्की द्वारा किस दिन आखिरी हिमाकत किया जाता है और ऑटोमन एम्पायर के बाद टर्की का फिर से किस तरीके से टुकड़ा होता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।